Hello friend, welcome to our channel CS engineering Gyan. आज के इस वीडियो में हमें एक कमेंट आया हुआ है जिसमें एक स्टूडेंट है अविनाश कुमार, तो उसने ये बोला है कि data structure में उसे एक B tree क्रिएट करनी है जिसे जिसे उसे डिज़ाइन करने में प्रॉब्लम हो रही है। तो ये हम देखते हैं प्रॉपर तरीके से कैसे इसका B tree हम लोग क्रिएट करेंगे। तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन हमारे पास यह है, कंस्ट्रक्ट ऑफ B tree. एक B tree हमें डिजाइन करना है जिसमें कंटेंट हमें दिए हुए हैं, हैविंग degree, degree या ऑर्डर जो है उसका कितना दे रखा है, इसमें फाइव दे रखा है। सिंपल हमें याद रखना है ऑर्डर जो है वो मेन चीज है हमारी, तो ऑर्डर जो है वो ही हमें मेनली देखना है। तो ऑर्डर क्या है इसमें फाइव है। तो अगर इसकी बात करें तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि इसमें मैक्सिमम, मैक्सिमम चाइल्ड जो हो सकते हैं वो कितने हो सकते हैं इसके, जितना इसका ऑर्डर होगा, यानी फाइव। मैक्सिमम चाइल्ड जो हो सकते हैं वो फाइव हो सकते हैं। और मैक्सिमम जो की है, मैक्सिमम की जो हो सकती है एक नोड के अंदर वो हो सकती है आपकी फाइव माइनस वन, यानी कितना हो जाएगा फोर। ये सब हम पहले देख चुके हैं कि B tree होता क्या है और कैसे इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो ये सब हम पहले देख चुके हैं कि उसमें जो है एम क्या होता है और मैक्सिमम की कितनी होती है, ये सब हमने पहले बना रखी है वीडियो में। तो इसमें केवल हम लोग इसका सॉल्यूशन देखेंगे। तो सबसे पहले इसमें हमें ये याद रखना है कि इसका जो चाइल्ड है वो फाइव हम क्रिएट कर सकते हैं और इसमें मैक्सिमम की जो हो सकती है वो फोर हो सकती हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो B tree में आए हैं वो कितने, कौन कौन से एलिमेंट आए, सेवन आए हैं। तो शुरू के फोर एलिमेंट तो हमें ले लेने हैं, सेवन, फिफ्टीन, थ्री एंड सिक्स। और हमें B tree की कंडीशन भी यही होती है कि वो क्या होता है, एक असेंडिंग ऑर्डर में data जो होता है वो स्टोर होता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो पहले मैं इसमें स्टोर कर सकता हूं फोर वैल्यू। फोर वैल्यू मैं इनिशियली इसमें एंटर कर सकता हूं। वैसे एक एक करके भी आप दिखा सकते हैं, पहले सेवन आया, फिर फिफ्टीन आया, फिर थ्री आया, फिर सिक्सटीन आया। तो मैं एक साथ इसे दिखा रहा हूँ और ये एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में स्टोर होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर थ्री आ जाएगा, इसके बाद आपका यहाँ पर सेवन आ जाएगा, इसके बाद आपका यहाँ पर फिफ्टीन आएगा, देन आपका यहाँ पर सिक्सटीन आ जाएगा। यानी शुरू की जो चार वैल्यू है वो हमारी स्टोर हो चुकी है एक नोड के अंदर। तो यही हमने यहाँ पर बोला था। तो मैक्सिमम की जो हो सकती है फोर हो चुकी है, फोर आ चुकी हैं। अब जैसे ही इसमें फाइव एंटर हुआ, मीन्स यहां पर फाइव ने एंटर होना है, तो फाइव ने एंटर होना है थ्री, फाइव, सेवन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। अगर मैं फाइव को इसमें एंटर करूं तो ये कंडीशन क्या हो जाएगी, यहां पर रॉन्ग हो जाएगी, क्योंकि फाइव मैक्सिमम जो की हो सकती है वो इसमें केवल फोर आएंगी। हमने यहाँ पर मैक्सिमम की कितनी डाल दी है, फाइव डाल दी। तो उस कंडीशन में क्या करता है, ये जो मिड एलिमेंट होगा, अब हमें फाइव को भी इन्वॉल्व करके इसके मिड एलिमेंट से इसको क्या कर देना है, स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट कर देंगे तो उस कंडीशन में जो है हमारे पास जो वैल्यू हो जाएगी सेवन से ये स्प्लिट हो जाएगा। इसके जो लेफ्ट हैंड साइड चाइल्ड में आ जाएंगे वो आ जाएंगे आपके थ्री एंड फाइव इस साइड आ जाएगा, और इसके इस साइड जो आ जाएंगी वो आ जाएंगे आपकी फिफ्टीन एंड सिक्सटीन।
तो सिंपल हमें याद रखना है, जो एलिमेंट आएगा उसको भी इन्वॉल्व करना है, उसके बाद जो मिड एलिमेंट आएगा वहां से हमें उसके क्या कर देना है, उसको स्प्लिट कर देना है। तो यहाँ पर स्प्लिट हो गया है। अब ये प्रॉपर ऑर्डर है इसका, B tree का एक ऑर्डर में की फॉर्म में है ये। नेक्स्ट एलिमेंट आया हमारा फाइव तक आ चुका है। अब आया आपका वन, वन एलिमेंट एंटर आया तो वन सेवन से छोटा है यानी इस साइड इस वाले ट्री में जाएगा, थ्री से भी छोटा है तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, इन्वॉल्व हो जाएगा। तो मैक्सिमम इसमें फोर एलिमेंट हम डाल सकते हैं, यानी इसमें दो वैल्यू और एंटर हो सकती हैं, दो की इसमें और एंटर हो सकती हैं, और इसमें भी दो की एंटर हो सकती हैं, और इसमें भी थ्री की एंटर हो सकती हैं। तो वन आया है, वन को देखना है तो सेवन से छोटा है तो यानी लेफ्ट हैंड साइड पे जाएगा। यहाँ पर ये थ्री एंड फाइव से भी छोटा है तो ये आ जाएगा आपका। तो जैसे ही वन एंटर हुआ, वन एंटर हुआ तो ये वैल्यू हो जाएगी सेवन, यहाँ पर आपका आ जाएगा वन थ्री फाइव और इधर आ जाएगा आपका फिफ्टीन एंड सिक्सटीन। ये तो वन एंटर हो गया। इसके बाद एलिमेंट आया आपका एटीन, तो एटीन आया, एटीन की अगर कंडीशन देखें तो वो सेवन से बड़ा है यानी इसके राइट हैंड साइड पे जाएगा। इधर देखा हमने राइट हैंड साइड पे वो फिफ्टीन सिक्सटीन से बड़ा है तो यहाँ पर जो है एटीन आना है, यानी नेक्स्ट जो एलिमेंट आया हमारा सेवन, यहाँ पर वैल्यू आई आपकी वन थ्री फाइव, इधर आ जाएगा आपका फिफ्टीन सिक्सटीन एंड एटीन। अभी यहाँ एंटर हम एक एलिमेंट और एंटर कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया आपका नाइन, नाइन एलिमेंट आया तो वो सेवन से बड़ा है यानी left hand side right hand side पे ही जाएगा, फिफ्टीन से छोटा है यानी इधर तर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो एलिमेंट हो जाएगा वो आ जाएगा आपका सेवन, इधर एलिमेंट आ जाएगा आपका, ये एलिमेंट तो वही रहेंगे वन थ्री फाइव, इधर जो एलिमेंट आ जाएगा वो आ जाएगा आपका नाइन फिफ्टीन सिक्सटीन एंड एटीन। तो प्रॉपर सीक्वेंशियल ऑर्डर में हमें इसे लिखना है। तो ये आपका अभी हो चुका है नाइन के आने तक। अब जो नेक्स्ट एलिमेंट हमारा एंटर हो रहा है इसमें नाइन के बाद आ रहा है आपका थर्टी फाइव, थर्टी फाइव आया तो देखते हैं थर्टी फाइव कहाँ जाएगा। सेवन के राइट साइड पे जाएगा, यहाँ आया, यहाँ पर भी आपने देखा ये नाइन फिफ्टीन सिक्सटीन एटीन इन सबसे ही बड़ा है यानी ये लगना है यहाँ पर, थर्टी फाइव लगना है यहाँ पर। अगर मैं प्रॉपर इसको बनाता हूँ तो ये वन थ्री फाइव और इधर आ जाएगा आपका नाइन फिफ्टीन सिक्सटीन एटीन एंड यहाँ पर आ जाएगा थर्टी फाइव। बट ये कंडीशन क्या हो गई यहाँ पर रॉन्ग हो गई क्योंकि इसमें मैक्सिमम की जो हो सकती है वो फोर हो सकती है, यहाँ पर वैल्यू हो गई है फाइव। तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये सिक्सटीन यहाँ से स्प्लिट होगा, ये चला जाएगा रूट नोड में और हमारे जो एलिमेंट होंगे वो एक प्रॉपर वे में अरेंज हो जाएंगे। यानी after splitting आफ्टर स्प्लिटिंग जो हमारा एलिमेंट बन जाएगा वो क्या हो जाएगा, सेवन के साथ आ जाएगा ऊपर सिक्सटीन, क्योंकि अभी यहाँ पर एक ही एलिमेंट थे सेवन के साथ, ये फोर एलिमेंट और ले सकता है रूट। यहाँ पर एलिमेंट आ जाएगा आपका वही one three five. Next seven और सिक्सटीन के जो बीच में है वो नेक्स्ट एलिमेंट हो जाएगा आपका कौन सा, नाइन एंड फिफ्टीन। इसके अलावा सिक्सटीन के बाद जो एंटर हो जाएगा वो आ जाएगा आपका एटीन एंड थर्टी फाइव। अब ये प्रॉपर ऑर्डर में आपका हो चुका है, B tree ऑर्डर में ये हो चुका आपका थर्टी फाइव भी एंटर हो चुका। इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया आपका ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट जब एंटर हो रहा है उस कंडीशन में हम देखते हैं ये सिक्सटीन से बड़ा है यानी इधर जाएगा, एटीन से बड़ा है तो इन दोनों के बीच में ये एंटर हो जाएगा, क्योंकि इसमें अभी हम दो एलिमेंट और एंटर कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम हम इसमें फोर की एंटर कर सकते हैं। तो उस कंडीशन में हो जाएगा आपका सेवन सिक्सटीन, इधर आ जाएगा आपका वन थ्री फाइव, ये आ जाएगा आपका नाइन फिफ्टीन और इधर आ जाएगा आपका eighteen twenty eight and thirty five. Next element आया आपका ट्वेंटी एट के बाद आ रहा है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन भी हमारा क्या है, ग्रेटर एलिमेंट है सिक्सटीन से, तो ये राइट हैंड साइड पे जाएगा, राइट हैंड साइड पे भी ये इसके बाद एंटर हो जाएगा, यानी सीधे अगर मैं बात करूं तो थर्टी नाइन जो होगा वो यहाँ पर एंटर हो जाएगा। तो ये थर्टी नाइन की कंडीशन भी हमारी सेटिस्फाई हो गई। अब आया आपका सेवनटीन, तो सेवनटीन आया, वो क्या है सिक्सटीन से बड़ा है यानी एटीन से छोटा है, लगना यहाँ पर है। तो जैसी सेवनटीन आया तो वैल्यू हो जाएगी seven sixteen one three five. Next element आपका यहाँ पर आ जाएगा नाइन एंड फिफ्टीन, यहाँ पर आपका एलिमेंट हो जाएगा आप seventeen eighteen twenty eight thirty five thirty nine. But ये कंडीशन फिर से क्या हो गई हमारी, रॉन्ग हो जाएगी। रॉन्ग हो जाएगी क्यों, क्योंकि इसमें एलिमेंट फिर से क्या हो चुके हैं, फाइव हो चुके हैं। तो उस कंडीशन में फिर से ये मिड वाला जो होगा स्प्लिट होगा और ये अंदर ऊपर चला जाएगा किसके साथ, रूट के साथ। तो यहां पर से ये स्प्लिटिंग हो जाएगी, इसकी स्प्लिटिंग होगी और ये ऊपर चला जाएगा। तो कंडीशन अब हमारी बन जाएगी, ये रूट रूट के साथ ऐड हो जाएगा, तो हमारे पास जो एक्चुअल में बन जाएगा वो बन जाएगा सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी एट, यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी one three five, next value यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइन फिफ्टीन, इन दोनों के मिड में आ जाएगा आपका सेवनटीन एंड एटीन, और इधर जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी थर्टी फाइव एंड थर्टी नाइन। तो ये अब प्रॉपर हो गया आपका B tree एक ऑर्डर में। तो यहाँ पर तक हमारी वैल्यू हो चुकी है, यानी हमने सेवनटीन को भी एंटर कर दिया है। अब आया आपका वैल्यू फोर्टीन, फोर्टीन एंटर होना है तो फोर्टीन सिक्सटीन से छोटा है, सेवनटीन सेवन से बड़ा है, सिक्सटीन से छोटा है, तो ये इस, इसके साथ अंदर आ जाएगा। तो यानी हमारा जो है फोर्टीन एंटर होके आ जाएगा सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी एट, इधर आ जाएगा आपका वन थ्री फाइव और यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइन फोर्टीन फिफ्टीन। नेक्स्ट इन दोनों के बीच में हो जाएगा आपका सेवनटीन एटीन और इधर आ जाएगा आपका थ्री Five and thirty nine, sorry ये थर्टी फाइव है और ये थर्टी नाइन हो जाएगा, दो ही एलिमेंट है यहाँ पर अभी, ये थर्टी फाइव है, इसकी अगर बात करें तो ये थर्टी फाइव है और ये है आपका थर्टी नाइन। नेक्स्ट फोर्टीन तक तो ये हो चुका है। अब नेक्स्ट एलिमेंट आ रहा है आपका ट्वेंटी, नेक्स्ट एलिमेंट आया ट्वेंटी, तो ट्वेंटी देखेगा, ट्वेंटी क्या है, सिक्सटीन से बड़ा है, ट्वेंटी एट से छोटा है, तो ये जाएगा इस वाले चाइल्ड के पास। तो यहाँ पर जो एलिमेंट हो जाएगा आपका ये सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी एट, इसके बाद इधर आ जाएगा आपका वन थ्री फाइव, इसके मिड में जो आ जाएगा वो आ जाएगा नाइन फोर्टीन फिफ्टीन, इन दोनों के मिड में जो हो जाएगा वो हो जाएगा सेवनटीन एटीन एंड ट्वेंटी, और इसके बाद जो चाइल्ड हो जाएगा वो आपका है thirty five and thirty nine. Next element आया ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू भी प्रॉपर वे में आ सकता है, यानी सिक्सटीन और ट्वेंटी एट से छोटा है तो इन दोनों के बीच में आएगा, यानी ट्वेंटी के बाद ये एंटर हो जाएगा। यानी अगर हम बात करें seven sixteen twenty eight one three five, next element आ जाएगा इन दोनों के बीच में नाइन फोर्टीन फिफ्टीन, इन दोनों के बीच में आएगा सिक्सटीन और ट्वेंटी एट के बीच में seventeen eighteen twenty and twenty two, और यहाँ पर जो लास्ट में आएगा हमारा वो आएगा thirty five and thirty nine. Next element आया आपका ट्वेंटी फाइव, नेक्स्ट जो आ रहा है वो आ रहा है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव एंटर होगा तो ट्वेंटी फाइव को देखते हैं वो कहाँ पर जाएगा। ट्वेंटी फाइव होना है सिक्सटीन और ट्वेंटी एट से छोटा है, यानी इसके साथ आना है, इसमें फिर से स्प्लिट की कंडीशन आएगी, ये सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी एट, यहाँ पर कंडीशन हो जाएगी आपकी वन थ्री फाइव, इसमें आ जाएगा आपका नाइन फोर्टीन फिफ्टीन, नेक्स्ट यहाँ पर आ जाएगा आपका seventeen eighteen twenty twenty two and twenty five, और इधर जो एलिमेंट आना है वो आना है thirty five and thirty nine. But अगर हम इसमें देखें तो इसमें फिर से क्या हो गए हैं, फाइव एलिमेंट हो चुके हैं, फाइव इसमें की वैल्यू हो चुके हैं जो क्या है रॉन्ग है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये ट्वेंटी से यहाँ पर स्प्लिट होगा, ये ऊपर चला जाएगा और ये फिर से डिवाइड हो जाएगा फाइव पार्ट्स में। तो यहाँ पर आ जाएगा सेवन सिक्सटीन, उसके अलावा ट्वेंटी ऊपर चला जाएगा स्प्लिट होके, और यहाँ पर क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट आ जाएगा। अब अगर बात करें तो इधर जो वैल्यू आएगी वो तो यही आएगी हमारी वन थ्री फाइव, इन दोनों के जो मिड में रहेगा वो आएगा आपका नाइन फोर्टीन फिफ्टीन, इन दोनों के बीच में जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी आपकी सेवनटीन ट्वेंटी एट, इन दोनों के बीच में जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपकी ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, एंड इधर आ जाएगा आपका नेक्स्ट। अगर यहाँ पर देखें तो ये हो चुका, यहाँ पर ये गलती हो चुकी है, एटीन है ये। इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आया आपका ट्वेंटी सेवन, ये प्रॉपर हो चुका है। आप स्प्लिट होने के बाद हमारा ट्वेंटी यहाँ से स्प्लिट हुआ है, ट्वेंटी चला गया है ऊपर और ये हमारा प्रॉपर वे में हो चुका है। अब आया आपका ट्वेंटी सेवन, तो जैसे ही ट्वेंटी सेवन आया अब हम देखेंगे ये ट्वेंटी और ट्वेंटी एट के बीच में है, तो यानी ये आएगा आपका ट्वेंटी फाइव के बाद। तो यहाँ पर हमारी लास्ट की एंटर होगी और इसके बाद हमारा जो बन जाएगा वो बन जाएगा आपका यहाँ पर आ जाएगा seven sixteen twenty twenty eight. Next इधर तो आपका वही आ जाएगा वन थ्री फाइव, इसके बीच में आ जाएगा आपका नाइन फोर्टीन फिफ्टीन, इन दोनों के मिड में आएगा आपका सेवनटीन एंड एटीन, इन दोनों के मिड में आ जाएगा आपका ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ पर जो एंटर हो जाएगा वो आ जाएगा ट्वेंटी सेवन और लास्ट में जो आ जाएगा आपका ये आ जाएगा आपका थर्टी फाइव एंड थर्टी नाइन। तो ये आपका एक्चुअल जो होगा लास्ट b tree इसमें क्रिएट हो जाएगा। तो ये आपका हो गया है b tree क्रिएट हमारा ये हो चुका है। Thank you friend.